हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। सो फ्रेंड्स, आज इस क्लास में हम UP B.Ed Entrance Exam 2020 के लिए समान हिंदी के कुछ बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे, यानी कि मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की सीरीज मैंने स्टार्ट किया है। कल मैंने हिंदी के भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए थे जो आप जाके चैनल पर देख सकते हैं। और आज से हमारे चैनल पर डेली घटना चक्र टो सीरीज से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हिंदी और जीके की मिलेगी आपको, और अदर सब्जेक्ट की भी चाहिए तो आप लोग कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। डेली शाम छः बजे आपको एक वीडियो मिलेगी, उसके बाद में रात नौ बजे अगर आप कहेंगे तो नौ बजे मिलेगी, या फिर दूसरी वीडियो सुबह दस बजे मिलेगी, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं समान ज्ञान का प्रैक्टिस नंबर वन, जिसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, अगर आप यूपी और UP B.ED जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए Be Topper की तरफ से बहुत ही अच्छा क्रैश कोर्स तैयार किया गया, जिसमें चार हज़ार प्लस क्वेश्चन आंसर दिए गए, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज है। अगर आप अंतिम समय में इसको पढ़ेंगे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन, आपको सफलता देने में काफ़ी मददगार साबित होगी। इतना ही नहीं, यूपी में बहुत सारी वैकेंसी आ रही, राजस्व लेखपाल, चकबंदी लेखपाल जैसे वैकेंसियों की सिलेबस भी इसमें कवर किया गया है। वीडियो क्लासेस के साथ साथ प्रैक्टिस सेट है, सोल्यूशन है, प्रीवियस क्वेश्चन है। कीमत बहुत कम नाइन्टी नाइन रुपीज़ है मात्र। प्रैक्टिस से डेढ़ सौ दो सौ रुपये खरीदते हैं, उससे अच्छा आप नाइन्टी नाइन का ये वाला क्रैश कोर्स खरीदे, इससे आपको बहुत मदद मिलेगा। लिंक इस क्रैश कोर्स का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ जाके जितने भी छात्र इच्छुक हैं बाय कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, साथ साथ आप लोग आंसर भी करते रहिएगा और कितने क्वेश्चन सही गए आप लोग ईमानदारी से कमेंट में बताइएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन से शुरू हो रहा है, वन टू फिफ्टी तक हिंदी था हमारा, और फिफ्टी वन से हंड्रेड तक आपका जीके होगा, क्योंकि पचास पचास दोनों क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में के समस्त राज्यों में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का आंसर दें। देखिए यूपी बीएड है तो आपका यूपी से प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी यूपी स्पेशल क्वेश्चंस आएंगे। आप कहेंगे तो मैं यूपी स्पेशल की क्लास अलग से डाल दूंगा, यानी कि यूपी स्पेशल के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं यूपी जीके की, वो मैं अलग से वीडियो में बना दूंगा, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आपको ऐसे सारे वीडियोस चाहिए। क्वेश्चन नंबर 51 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा, चौथा स्थान है। ठीक है, अगर आप लोगों को पता है कि ऊपर तीन कौन है, आप लोग कमेंट कीजिएगा, इससे एक्स्ट्रा नॉलेज आपकी बढ़ेगी और दूसरे छात्र को भी मदद मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 52 है यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से में किस नगर में राज्य ललित कला अकादमी अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर 52 का राइट आंसर दें आप लोग। यहाँ पर जो क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ इसमें आपको यूपी जी के भी मिलेगा, आपको ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन मिलेगा, एंशिएंट हिस्ट्री से भी क्वेश्चन मिलेगा, पॉलिटी से भी मिलेगा। बहुत सारे फील्ड यहाँ पर कवर किए गए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे जिन क्षेत्रों से क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 52 का राइट आंसर I hope आप लोगों ने कमेंट कर दिया होगा दोस्तों। 52 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, लखनऊ में अवस्थित है। ठीक है, और इन क्वेश्चंस का Pdf File आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा विथ आंसर, फ्री में बिल्कुल। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको ज्वाइन कर लें। इस क्लास के पब्लिश होने के बाद में आपको वहाँ पर इसका क्वेश्चंस का Pdf File मिल जाएगा डाउनलोड करने को, आप बाद में रिवीजन भी कर सकते हैं। तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ ज्वाइन कर लें फ्री में पीडीएफ के लिए। क्वेश्चन नंबर 53 पे आते हैं दोस्तों। देखिए 53 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस आ, किसका जन्म आगरा में हुआ था। चार ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन ए है मीरा, ऑप्शन बी है फिराक, ऑप्शन सी है अमीर खुसरो, ऑप्शन डी है गालिब। किसका जन्म आगरा में हुआ था बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का राइट आंसर फटाफट कमेंट करें। और हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में दिया हुआ बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर लें ताकि आपको आगे आने वाली प्रैक्टिस सेट का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। क्वेश्चन नंबर 53 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा, मिर्जा गालिब का जन्म आगरा में हुआ था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर की तरफ। देखिए फिफ्टी फोर क्या करा है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी? ठीक है, बताएं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर का right answer. Question number fifty four काफ़ी इजी है, सभी को पता होगा, बी ऑप्शन सही है, श्रीमती सुचेता कृपलानी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है, यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश में प्रथम जैव प्रौद्योगिकी पार्क स्थित स्थापित किया गया कहाँ पर? लखनऊ में, नोएडा में, कानपुर में या फिर आगरा में। क्वेश्चन नंबर 55 का राइट आंसर आप लोग कमेंट में 55 डॉट ए बी सी डी जो आपका आंसर हो वो कमेंट करें। और मैं बता दूं फिर से एक बार, डेली शाम छः बजे क्लास आएगी आपकी हिंदी या फिर जीके की, ठीक है। और दूसरी क्लास आपको रात नौ बजे, अगर आपको पढ़ना है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कि रात नौ बजे क्लास करें या फिर वही क्लास सुबह दस बजे मॉर्निंग में कर देंगे। तो दो क्लास आपकी हो जाएगी, बाकी एक्स्ट्रा क्लास की ना आगे मैं शेड्यूल बताऊंगा आपको। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, लखनऊ, ठीक है, लखनऊ में स्थापित किया गया जैव प्रौद्योगिकी पार्क। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, यहाँ पर देखिए, साखी शब्द और रमैनी निम्नलिखित में से किसकी प्रमुख कृतियां हैं? 56 का राइट आंसर कमेंट करें दोस्तों। चलिए 56 का राइट आंसर कमेंट करें फटाफट। देखिए 56 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही है। कौन सा सही? डी सही है, कबीर दास। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, देखिए, बौद्ध साहित्य अंगुत्तर निकाय में उल्लेखित 16 महाजनपदों में से कौन सा महाजनपद दक्षिण भारत में अवस्थित था? 57 का राइट आंसर कमेंट करें फटाफट। अगर आप इस सीरीज के 40 या 50 क्वेश्चन जो भी कराता हूँ उसमें आप 30 से 35 क्वेश्चन भी सही कर ले जाते हैं तो भी आपका सरकारी सीट का बहुत बहुत चांस है। 57 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी यहाँ पर सही है दोस्तों, अश्मक। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर एक सेकंड, चलिए क्वेश्चन नंबर 58 है यहाँ पर, 40 गुलाम सरदारों का गुट अर्थात तुर्कान चहलगानी संगठन की स्थापना किस शासक ने किया था? 58 का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग।
वेरी गुड, 58 का जो राइट आंसर है आप लोगों ने कमेंट कर दिया होगा, सी ऑप्शन से इल्तुतमिश। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, देखिए किसने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी, बताएं। 59 का राइट आंसर, 59 का सही उत्तर क्या है? ए ऑप्शन सही है, दयानंद सरस्वती ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60 है, देखिए असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद मोतीलाल नेहरू एवं सी आर दास के नेतृत्व में एक नई पार्टी का गठन हुआ जो थी, कौन सी वह पार्टी थी बताएं। 60 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 60 का सही उत्तर दिया फटाफट। 60 नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी यहाँ पर सही है दोस्तों, स्वराज पार्टी का गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61 है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। चारों में से एक जो है वो सही सुमेलित नहीं है, वो आपको बताना है, जल्दी से आप लोग कमेंट करें। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 61 का सी वाला जो आपका सही है, गोरा, ये आपका महात्मा गांधी से संबंधित नहीं है, ये आपका गलत है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61 से एक सेकंड, चलिए 61 के बाद 62 आ गया यहाँ पर। निम्नलिखित में से किसने, किसे गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु बनाया? क्वेश्चन नंबर 62 का राइट आंसर कमेंट करना आप लोग। चार ऑप्शन दिया गया है किसने, अ, किसे गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु बनाया। तो यहाँ पर 62 का राइट आंसर क्या हो जाएगा कमेंट करें फटाफट, जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करें। चलिए वेरी गुड, 61 का राइट आंसर, 62 का क्या हो जाएगा? 62 का जो आपका राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर से हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले जी को गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु बनाया। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63 आपके सामने, देखिए चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन किस स्थान पर हुआ था? 63 का राइट आंसर। तिरसठ नंबर का सही उत्तर क्या है? बी ऑप्शन सही है दोस्तों यहाँ पर कुंडल वन में। कहाँ पे? कुंडल वन में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64 है, देखिए राज्यपाल को पदमुक्त किया जा सकता है किसके आदेश पे? 64 का राइट आंसर दें। वेरी गुड, 64 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, राष्ट्रपति के आदेश, आदेश से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65 है, देखिए संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? स्थायी अध्यक्ष पूछा है ना कि अस्थायी, ठीक है। तो यहाँ पर 65 सभी को पता होगा, सी सही है, राजेंद्र प्रसाद जी को स्थायी अध्यक्ष और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65 है आपके सामने, देखिए संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे, ये तो हो गया 66, अ, 66 पे, अ, आते हैं। देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कारखानों आदि के में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध का उल्लेख है? 66 का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग फटाफट।
वेरी गुड, छाछठ का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, अनुच्छेद 24 में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67 है, देखिए लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है, कितनी हो सकती है लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या, बताएं। 67 का राइट आंसर। देखिए 67 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, पाँच सौ बावन अधिकतम। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68 है, वित्त आयोग का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? आंसर करें आप लोग 68 का राइट आंसर। देखिए अड़सठ का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, अनुच्छेद 280। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69 है, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किसकी अगुवाई में आर्थिक पूंजी ढांचे पर एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया गया है? 69 का राइट आंसर। देखिए 69 का जो राइट आंसर है ए ऑप्शन सही है, बिमल जालान का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवेंटी है, देखिए भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? 70 का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग। 70 का सही उत्तर सी ऑप्शन सही है दोस्तों, उन्नीस सौ उनचास। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71 है, जीएसटी क्या है? 71 का राइट आंसर दें, जीएसटी क्या है? 71 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी यहाँ पर सही है दोस्तों, ठीक है, एक सेकंड, 71 का बी सही, एक अप्रत्यक्ष कर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72 है, मानव विकास सूचकांक 2018 में पहले स्थान पर कौन सा देश है? 72 का राइट आंसर। 72 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, नॉर्वे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73 है, देखिए पुस्तक the Republic the the Republic the Republican ethic और लोकतंत्र के स्वर में किसके भाषणों का संग्रह है? तिहत्तर का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 73 का राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, रामनाथ कोविंद जी का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74 है, देखिए 26 सितंबर 2018 को जारी वर्ष 2018-19 के लिए प्रमुख खरीफ फसलों के उत्पादन के प्रथम अग्रणी अनुमान के अनुसार खरीफ खाद्यान्न का कुल उत्पादन कितने मिलियन टन होने का अनुमान है? 74 का राइट आंसर, ठीक है, 74 का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75 है, देखिए भारत का सर्वाधिक दाल उत्पादक राज्य कौन है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 75 का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग।
सेवेंटी फाइव का जो राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, देखिए भारत में कृषि वस्तुओं के संबंध में न्यूनतम समर्थन मूल्य आदि से संबंधित आयोग कौन सा है? सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर, सेवेंटी सिक्स का सही उत्तर क्या है? सेवेंटी सिक्स का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही है, सेवेंटी सिक्स का सी ऑप्शन से कृषि लागत और मूल्य आयोग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, प्रथम पृष्ठ जो सामान्यतः आप वेबसाइट पर देखते हैं वह होता है, इसका नाम क्या है? होम पेज होता है, मेन पेज होता है, सेकंड पेज होता है, फ्लैग पेज होता है। कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सेवेंटी सेवन का राइट आंसर। देखिए सतहत्तर का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए सही है, होम पेज होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा असम राज्य का लोक नृत्य है? सेवेंटी एट का राइट आंसर दें आप लोग। सेवेंटी एट का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, बिहू। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सितार वादक नहीं है या थे? सेवेंटी नाइन का राइट आंसर। देखिए सेवेंटी नाइन का जो राइट आंसर दोस्तों वो है आपका ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, अमजद अली खान जो है ये सितार वादक नहीं है न थे। अगला है क्वेश्चन नंबर एट्टी है, देखिए भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान कहाँ स्थित है? अस्सी नंबर का सही उत्तर दें आप लोग फटाफट। क्वेश्चन नंबर अस्सी का राइट आंसर, तो अस्सी का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, पुणे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टी वन है, राकेश शर्मा की प्रसिद्ध प्रसिद्ध किस क्षेत्र में है, यानी कि प्रसिद्धि जो है उनकी किस क्षेत्र में है, किस क्षेत्र में वो फेमस हैं राकेश शर्मा। इक्यासी का राइट आंसर बताएं आप लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर इक्यासी का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा, सी सही है, अंतरिक्ष में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? 82 का राइट आंसर। बयासी नंबर का सही उत्तर क्या है? ए ऑप्शन सही है दोस्तों, एक दिसंबर को एड्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, देखिए डेक ड्रैकन्सबर्ग पर्वत किस देश में है? 83 का राइट आंसर, 83 का राइट आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, दक्षिण अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84 है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत पूर्व, पूर्वोत्तर भारत में नहीं है? 84 का राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर चौरासी का सही उत्तर क्या है दोस्तों, जल्दी जल्दी कमेंट करें आप लोग। चौरासी नंबर का right answer, question number eighty four का सही उत्तर। देखिए 84 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा, वेरी गुड, 84 का आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, धौलाधर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85 है। देखिए निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? 85 का राइट आंसर दें आप लोग, सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है। तो यहाँ पर पचासी का जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, बिहार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86 है। देखिए निम्नलिखित में कौन बाल्टिक राज्य के रूप में जाना जाता है? 86 का राइट आंसर। छियासी नंबर का सही उत्तर दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर छियासी का डी ऑप्शन सही है दोस्तों, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87 है। देखिए निम्नलिखित में से कौन लौह इस्पात उद्योग का केंद्र नहीं है? 87 का राइट आंसर, 87 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 87 का राइट आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, पटना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88 है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रभावी निर्णायकर्ता की विशेषता नहीं है? क्वेश्चन नंबर 88 का राइट आंसर, 88 का राइट आंसर, 88 का डी सही है दोस्तों यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89 है। देखिए आपको सर्व शिक्षा अभियान के निदेशक की जिम्मेदारी सौंपी गई है, आप किसकी शिक्षा को सबसे अधिक प्राथमिकता देंगे? बताएं क्वेश्चन नंबर 89। तो यूपी बीएड आप एक टीचर लाइन में जा रहे हैं तो आपसे इस तरीके से सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएं क्या रहेगा इसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 89 का राइट आंसर कमेंट करें आप लोग फटाफट। इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं इसका आ, कल वाले प्रैक्टिस सेट में सही जवाब दूंगा, ठीक है। आप लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएं कि क्या है इसमें 89 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 90 पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 90 है, किसने महिला सशक्तिकरण के लिए ऑनलाइन पोर्टल नारी का उद्घाटन किया है? क्वेश्चन नंबर 90 का राइट आंसर, क्वेश्चन नंबर 90 का राइट आंसर दीजिए फटाफट। सी ऑप्शन सही है दोस्तों, मेनका गांधी ने। तो यहाँ पर हम 40 क्वेश्चन ही किए हैं, 40 का आंसर आप लोगों ने दिया होगा, कितने सही किए 40 में आप लोग कमेंट करके बताएं। और ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग ये भी बताइए। हिंदी का भी मैंने दो क्लास करवाए, जाके देखिए दोस्तों, पसंद आए तो आप लोग जरूर सपोर्ट कीजिएगा। डेली शाम छः बजे आपको एक क्लास मिलेगी और सुबह दस बजे मॉर्निंग में एक क्लास मिलेगी। तो आप लोग क्लास को डेली लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑन, ऑन कर ले अगर आप यूपी बीएड की प्रैक्टिस सेट वगैरह फ्री में चाहते हैं। और इन जितने भी क्वेश्चन करवाएं सभी का पीडीएफ फाइल फ्री में टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा आपको। बाकी की पीडीएफ फाइल भी टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड है, आप लोग जाकर डाउनलोड कर सकते हैं जो आपके क्लासेस छूट गए हैं। तो अगर मजा आया हो तो प्लीज़ कमेंट और लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। जो मैंने नोट्स रिकमेंड किया उसको आप लोग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स वहाँ से बाय कर सकते हैं। Thank you so much, मिलता है नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो।